तो अब वो समय आ गया है जब हमें अपना रिवीजन स्टार्ट करना होगा, या रिवीजन स्टार्ट आप में से कुछ लोगों ने कर भी दिया होगा। physics को रिवाइज किया जाए ताकि इतने कम समय में सर हम मैक्सिमम आउटपुट गेन कर सकें।
कस के जूता कस के बेल्ट खोस के अंदर अपनी शर्ट मंजिल को चली सवारी कंधों पे ज़िम्मेदारी।
पढ़ने में भी आसान है, समझने में भी आसान है और उससे आपको काफी सारे नंबर मिल जाएंगे। काफी सारे चैप्टर्स आपको बेटा करके ही जाने होंगे, छोड़ने का कोई सवाल ही नहीं बनता है। मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड कोई जरूरी नहीं है कि इससे क्वेश्चन आए, कभी आ भी सकता है कभी नहीं भी आ सकता, बट इसको रिवाइज करने में आपको मैक्सिमम दो घंटा लगेगा।
हाथ में फ़ाइल मन में दम मीलों मील चलेंगे हम। हर मुश्किल से टकराएँगे टस से मस ना होंगे हम।
इसी ऑर्डर में हम लोग चलेंगे, इसी ऑर्डर में हम लोगों को रिवीजन करना है। हेलो एवरीवन, अब एग्जाम jee mains का हमारा काफी दूर नहीं है, बहुत पास है हमारा एग्जाम। लगभग अपने एग्जाम को अब 20 दिन के आसपास बचे हैं। अब सारे लोग अलग-अलग बैचेस में अलग-अलग जगहों पे पढ़ रहे होंगे। तो अब वो समय आ गया है जब हमें अपना रिवीजन स्टार्ट करना होगा, या रिवीजन स्टार्ट आप में से कुछ लोगों ने कर भी दिया होगा। तो सर इफेक्टिवली physics की अगर बात की जाए तो किस तरह से अब यहां से चूंकि अपने पास सिर्फ 20 दिन के आसपास बच रहे हैं, तो किस तरह से सर physics को रिवाइज किया जाए ताकि इतने कम समय में सर हम मैक्सिमम आउटपुट गेन कर सकें, मैक्सिमम आउटपुट ले सकें, ज्यादा से ज्यादा नंबर स्कोर कर सकें। तो आज हम लोग बात करेंगे कि भैया Chapter Wise किस तरह से physics में रिवीजन के लिए आपको प्रोसीड करना हो ताकि आप इस कम समय का यूटिलाइज करते हुए सर ज्यादा से ज्यादा आप नंबर स्कोर कर सके, ज्यादा से ज्यादा मार्क्स ला सके, अच्छे से अच्छी रैंक ला सके। तो चलिए एक बार देखते हैं कि किस तरह से हमें अपना रिवीजन भैया प्रायोरिटाइज करना है। तो सबसे पहले जो सबसे आसान चैप्टर्स की बात की जाए कि जो physics में सबसे आसान चैप्टर्स होते हैं, पढ़ने में भी आसान है, समझने में भी आसान है और उससे आपको काफी सारे नंबर मिल जाएंगे, काफी नंबर ऑफ क्वेश्चंस वहां से आप गेन कर सकते हैं, बना सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। तो तीन कैटेगरी में हम लोगों ने इसको डिवाइड किया। जितने भी चैप्टर्स है physics में टोटली तीन कैटेगरी में डिवाइडेड है, green, yellow and red. Green मतलब go to must do chapters, ये सारे चैप्टर्स आपको बेटा करके ही जाने होंगे, छोड़ने का कोई सवाल ही नहीं बनता है और ये चैप्टर्स आसान भी होंगे। जिस सीक्वेंस में मैंने यहां पर लिखा है उसी सीक्वेंस में अगर आप रिवाइज करेंगे तो आपको एक कंटिन्यूटी भी मिलेगी, चीजें एक कंटिन्यूटी में है। एक चैप्टर अगर किसी और चैप्टर से लिंक है, क्योंकि physics में अमूमन रहता है कि सर एक चैप्टर उससे पहले किसी और चैप्टर से लिंक है, तो वो कंटिन्यूटी भी आपकी ब्रेक नहीं होगी और आप ज्यादा से ज्यादा नंबर ला सकते हैं। तो सबसे पहले रिवीजन की अगर बात की जाए मस्ट do chapters में, तो फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट, एटम्स और न्यूक्लियाई, ये चैप्टर तो किसी को भी छोड़ के नहीं जाना है, सबसे आसान चैप्टर्स माना जाता है। और इन तीनों चैप्टर से, मॉडर्न physics के इन तीनों चैप्टर से आपको लगभग दो से तीन क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे, तो आराम से आपका आठ से बारह मार्क्स आप यहां पे स्कोर कर सकते हैं। उसके बाद हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स एक अलग से सेपरेट यूनिट है, दो तीन चैप्टर्स इसके अंदर आते हैं, चाहे फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स वाला हो, चाहे काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस वाली बातें हो, ठीक। तो यहाँ से आपको एक से दो सवाल यहाँ से आपको मिल जाएंगे। काफी आसान होता है, एक बार में काफी कम समय में आप इस पूरे हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स को रिवाइज कर सकते हैं। किसी और चैप्टर से, किसी और चीजों से, किसी और कॉन्सेप्ट से, मैकेनिक्स वगैरह से बहुत ज्यादा इंटर रिलेशन भी नहीं है। उसके बाद kinematics, NLM friction, work power energy, centre of mass and collision, ये मैकेनिक्स का पार्ट है और ये आपको इसी सीक्वेंस में जाना है, इसी सीक्वेंस में आपको करना है, क्योंकि सब एक दूसरे से रिलेटेड है। तो इसी सीक्वेंस में आप पूरा mechanics, work power energy, centre of mass and collision तक कर सकते हैं। तो ये सारे चैप्टर्स जो है ये आसान चैप्टर्स हैं जिनमें आपको करने में कम समय लगेगा, ज्यादा आपको समय नहीं देना होगा। हाँ, लेकिन इनकी मैं बात करूं kinematics, NLM friction, work power energy और centre of mass and collision, तो यहां पे आपको रिवीजन के लिए क्वेश्चन प्रैक्टिस आपको करना होगा। मैं साथ के साथ लिखता चलता हूं। इनकी रिवीजन के लिए सर आपको जो बेस्ट तरीका है वो है क्वेश्चन प्रैक्टिस का। यहाँ पे आपको इन दोनों चैप्टर्स में सर क्वेश्चन प्रैक्टिस थोड़ा करना है, थोड़ा फॉर्मूला बेस्ड है, कुछ कुछ फॉर्मूलेज है, फॉर्मूला आपको याद रखना होगा हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स में खास करके सर काफी सारे फॉर्मूला है। तो इसको रिवाइज करने का, इन दोनों चैप्टर्स को रिवाइज करने का सबसे अच्छा तरीका है कि एक बार आपने जहां से भी पढ़ा है वहां के नोट्स आप सबसे पहले सर रिवाइज करेंगे और उसके बाद कुछ गिने चुने पीवाईक्यूज या आप बोल सकते हैं कि 2021 ऑनवर्ड के जो पीवाईक्यूज हैं 21, 22, 23 का उतना आप कर लेंगे तो यहां से आप, आपका काम चल जाएगा। मतलब बस 21, 22, 23 के पीवाईक्यू आप इन दोनों का कर लीजिए और नोट्स रिवाइज कर लीजिए, ठीक है। फिर काइनेमेटिक्स से centre of mass and collision तक की बात करें तो ये सारे जो क्वेश्चंस यहाँ पे आते हैं ये न्यूमेरिकल्स आएंगे। कॉन्सेप्ट के नाम पे इन पे बहुत ज्यादा कॉन्सेप्ट नहीं है, कोई बहुत ज्यादा फॉर्मूला नहीं है, अंडरस्टैंडिंग की चीजें हैं। इनका रिवीजन करने के लिए सबसे बेस्ट तरीका है कि आप 2017-18 से आगे के जितने भी क्वेश्चंस आए हुए उनको एक बार प्रैक्टिस कर लीजिए, तो सर इनका रिवीजन आपका हो जाएगा आसानी से, ठीक। फिर करंट इलेक्ट्रिसिटी आसान टॉपिक माना जाता है, आसान चैप्टर माना जाता है, जहां आप अच्छे से एक, एक सवाल या कभी-कभी दो सवाल भी देखने को मिल जाता है करंट इलेक्ट्रिसिटी से। फिर moving charges and magnetism, moving charges and magnetism में अपने पास दो चैप्टर हैं, तो वो दोनों चैप्टर एक साथ यहाँ पे कंबाइंड मैं लिख रहा हूं, तो वो दोनों चैप्टर एक साथ आपको कर लेना है। तो करंट इलेक्ट्रिसिटी, मूविंग चार्जेस और मैग्नेटिज्म, मूविंग चार्ज और मैग्नेटिज्म में बेटा बहुत सारे फॉर्मूला है भैया। स्ट्रेट वायर की वजह से मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, कोई लूप की वजह से मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, सोलेनॉइड, टॉरॉइड, शीट वगैरह। तो ये सारा फॉर्मूला आपको बहुत अच्छे से याद करके चलना है, याद करते हुए देखते हुए आगे बढ़ना। और कुछ अब मैं बोल सकता हूं कि आप 2018 ऑनवर्ड से यहां के भी कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लीजिएगा, तो इसका काम आपका चल जाएगा। मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड, कोई जरूरी नहीं है कि इससे क्वेश्चन आए, कभी आ भी सकता है कभी नहीं भी आ सकता, बट इसको रिवाइज करने में आपको मैक्सिमम दो घंटा लगेगा, उससे ज्यादा नहीं लगेगा इस चैप्टर को रिवाइज करने में। आसान चैप्टर है, भारी चैप्टर नहीं है। तो अगर इतने सारे चैप्टर्स ये तो आपको करने ही करने हैं विदाउट एनी फेल, मतलब चाहे कुछ हो जाए बेटा ये चैप्टर्स तो करके ही जाना है। इतना चैप्टर्स अगर आपने कर लिया तो लगभग 50 से 60 मार्क्स के बीच अलग अलग ईयर में इनसे सवाल आपको आता है, तो इतना आपका फिक्स हो जाएगा, इतना मार्क्स 50 से 60 मार्क्स आपका फिक्स हो जाएगा। उसके बाद मैं बात करूं कि मॉडरेट जो चैप्टर्स हैं, जो ना बहुत ज्यादा आसान है ना बहुत ज्यादा भारी है, थोड़ा सा आपको उसके लिए मेहनत करनी होगी। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस और उसके बाद ग्रेविटेशन, ये दोनों कहीं ना कहीं एक दूसरे से इंटरलिंक्ड हैं। इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस में जब आप इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करेंगे अलग अलग ज्योमेट्री, चार्ज ज्योमेट्री की वजह से, या फिर आप उसके बाद इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की बात करेंगे, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी की बात करेंगे, तो वो सारी चीजें आपको ग्रेविटेशन में हूबहू मिल जाएंगी। तो जैसे ही आप ये चैप्टर कीजिएगा आपका ग्रेविटेशन अपने आप आधा हो चुका होगा। उसके बाद ग्रेविटेशन में आपको अलग से बस Kepler's law, orbital speed, escape velocity, ये सारे वाले पोर्शंस आपको बचेंगे। तो ये दोनों आपका एक साथ लगभग कवर हो जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों आप एक साथ कवर कर सकते हैं। उसके बाद EMI, AC, magnetism and matter, ये मैग्नेटिज्म एंड मैटर अब इसमें से काफी सारी चीजें रिड्यूस हो चुकी हैं। तो जितना भी आपका अर्थ मैग्नेटिज्म वाला पार्ट था वो सारी चीजें निकल चुकी हैं। तो अभी तक तो यार इससे एक क्वेश्चन आता था, लेकिन अब जरूरी नहीं है कि एक क्वेश्चन आए, ठीक है। तो आप चाहें तो वैसे ये आसान है, आसान या मॉडरेट इसलिए मैंने इसको रखा क्योंकि जो इसमें डिफिकल्ट पार्ट था अर्थ मैग्नेटिज्म वाला, वो पार्ट अब रिमूव हो चुका है। तो चैप्टर भी बहुत छोटा सा बचा है, इसको आप करते हुए ही जाइएगा, इसको मॉडरेट में लीजिए, इसको आप करते हुए ही जाइएगा। तो अगर आना हुआ एक क्वेश्चन तो आपका आ जाएगा, नहीं आना हुआ तो भी कोई बात नहीं, क्योंकि अब इसमें बहुत ज्यादा टाइम लगना नहीं है मैग्नेटिज्म एंड मैटर में, चैप्टर कुछ खास अब इसमें बचा नहीं है सर, ठीक। Waves on string, sound waves, wave optics. Sound waves में जो इंटरफेरेंस वाला पार्ट सब होता है वो सारी की सारी चीजें हूबहू आपको वेव ऑप्टिक्स में भी वैसे ही मिल जाएंगी। वाईडीएससी वेव ऑप्टिक्स का मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है Young's double slit experiment. Young's double slit experiment में सर आपको जो इंटरफेरेंस के कंडीशंस होते हैं, कंस्ट्रक्टिव डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस वाले, वो सर साउंड वेव्स में भी आपको वैसे ही मिलते हैं जब आप ऑर्गन पाइप्स वगैरह पढ़ते हैं। तो सर ये आप कीजिएगा तो इसके साथ साथ आधा वेव ऑप्टिक्स आपका एक साथ होता चला जाएगा, ठीक है। अब ये सारे जो चैप्टर्स है बेटा, इन सब में आपको क्या करना है कि कुछ फॉर्मूला बेस्ड चैप्टर्स आपको मिलेंगे, जैसे इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस में बहुत सारे फॉर्मूला हैं अलग अलग ज्योमेट्री की वजह से, field, potential, potential energy etcetera. तो इसमें काफी सारे फॉर्मूला आपको देखने को मिलेंगे, सेम आपको ग्रेविटेशन में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये दोनों चैप्टर्स के लिए सर आपको नोट्स बहुत अच्छे से, बहुत कायदे से नोट्स रिवाइज करना है और साथ ही साथ दो तीन लास्ट तीन चार साल के क्वेश्चन आपको करते चलने हैं। तो देखो ओवरऑल अगर मैं बात करूं कि सर रिवीजन किस तरह से करना है, तो रिवीजन में आपको बस जो आपने नोट्स अभी तक बनाया है, या बहुत सारे लोगों ने नोट्स नहीं भी बनाया होगा, तो अगर आपने नोट्स नहीं भी बनाया तो अगर आपके पास आपके फैकल्टी का दिया हुआ पीडीएफ वगैरह कुछ भी है, आप उस पीडीएफ को एक बार देख लीजिए, जो इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है वो आप सर याद कर लीजिए, जो कॉन्सेप्ट है उसको थोड़ा सा समझ लीजिए, और उसके साथ साथ लास्ट तीन चार साल की पीवाईक्यूज आप बनाते हुए चलिए। तो आप मेरे ख्याल से हर चैप्टर अलग अलग डिपेंडिंग ऑन डिफिकल्टी लेवल दो घंटे से चार घंटे पांच घंटे के बीच में एक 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 चैप्टर आप कवर करते चले जाएंगे, ठीक। फिर बात करते हैं कुछ ऐसे चैप्टर्स जिनको करने के लिए आपको बहुत ज्यादा समय देना होगा, तो अपना प्रायोरिटी इसी ऑर्डर में होना चाहिए कि सर हम यहीं से आगे बढ़ेंगे इस तरह से और इधर फिर जाएंगे, और उसके बाद अगर मेरे पास टाइम बचता है तब फिर मैं इन चैप्टर्स को एम करूंगा। रे ऑप्टिक्स बहुत बड़ा चैप्टर है और काफी ज्यादा समय आपको देना पड़ता है। वैसे चैप्टर बहुत भारी नहीं है, लेकिन समय इसमें डिमांड बहुत ज्यादा करता है, बहुत ज्यादा न्यूमेरिकल्स आप सॉल्व करेंगे तब जाकर के आपको कॉन्फिडेंस आएगा कि सर मेरा अब हो गया रे ऑप्टिक्स, ठीक है। तो इसीलिए इसको थोड़ा सा आप एफर्ट इसमें चाहिए। फिर रोटेशन, रोटेशन से अगर आसान क्वेश्चन आता है तब तो आपका काम ऐसे ही चल जाएगा, लेकिन अगर भारी क्वेश्चन आता है तो इसमें काफी ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है। Same goes for S H M, S H M के लिए भी सेम बात है sir. Mechanical properties of fluid से एक आध क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, और लास्ट में सेमीकंडक्टर। सेमीकंडक्टर वैसे अब बहुत ज्यादा भारी बचा नहीं है क्योंकि इसमें से भी बहुत ज्यादा पार्ट कट हो चुका है, निकल चुका है बाहर, तो अब छोटा सा चैप्टर बचा है, तो एक बार आप चाहें तो इसको देख सकते हैं। इसी ऑर्डर में हम लोग चलेंगे, इसी ऑर्डर में हम लोगों को रिवीजन करना है। एक आध दो चैप्टर आप ऊपर नीचे कर सकते हैं अपने कंफर्ट लेवल, अपने कंफर्ट जोन के हिसाब से। उसके अलावा आपका एम यही होना चाहिए सर, इसी तरह से हम लोग आगे बढ़ेंगे।